देखिए हम ओवर्राल पिक्चर देखेंगे अगर भारत का भारत और मॉल्डिव्स के कनेक्शन पिछले कुछ सालों में काफी इंप्रूम हो गये थे और पर्टिकुलरली कोविट के बाद ये तूरिजम वहाँ बढ़ा था तो आज की तारिक में अगर हम लोग ओवर्राल इ अगर हम सारी फ्लाइटों की कैपैसिटी पकड़े तो लगबग हमारे पास 1200-1300 पैसेंजर्स की कैपैसिटी रोज की है जो बॉम्बे से माले डारेक्ट चाहती है अब ओवर्राल इंपक्ट इस बात का जो भारतिये लोगों के मन में आदर और प्रेम है प्रधान मंत्रीज कोई पॉसिबिलिटी है कि ये जो बारा पंदरा सो पैसेंजर्स रोज के जाना आना होता है इसके अंदर एक 20-30% कैंसिलिशन की उमीद कर सकते हैं कितना बिजनेस को कितना लॉस है बिजनेस लॉस तो हम ट्रावलिजिंट्स को तो नहीं होगा मॉल्डिव ऐसे कंट्री को जरूर होगा क्योंकि लोग अपना डेसिनेशन बदल लेंगे बजाए कि मॉल्डिव के जाने के लोग प्रोबैबली आज की तारिंग में बढ़ सकता है देखें लक्षोदी पे भी आज की तारिंग में अगर देखो तो 36 द्वीप है लगबग पर अब हमको उनको ड्यालोप करना पड़ेगा अगाती एरपोर्ट है और वहाँ पे होटल्स सुविधाय सब करनी पड़ेगी तो उसमें स्थोड़ा समय लगेगा प सेकड़ो आइलेंड्स है पर डेवलब्ड और इन्हेविटेड आइलेंड्स अब समझो अगलगबग तीस के आस पास है तो उमीद कर सकते हैं कि यहां के टूरिजम यहां बढ़ेगा जो लोग पहले जाये करते थे टूरिजम के लिए माधिर्स अभी क्या उनका पहले जात हैं तो एक कैंसलेशन की मुहिम सो शुरू हो जाएगी यह उमीद कर सकते हैं और जो एक्सपेक्टेशन था आज हमको एक्सपेक्टेशन था कि मॉल्डिव कम से कम भारत से बीस फ्लाइट डारेक्ट जाएगी उस पे रुकाउट आजएगे नया ग्रोथ नहीं हो पाएगा आज साथ आज फ्लाइट डारेक्ट है उसका पाँच हो सकता है पर बीस तो नहीं होगी हो अल्रेडी लोगों ने इंक्वारी शुरू कर दी भी कैंसलेशन पैनल्टी कितनी है क्या चार्जिद लगेंगे हमने जो बुक किया है तो उमीद कर रहा हूँ मैं बीस से तीस परस एगा कम जितुत है